जय हिंद, welcome to Vijaypath education Palampur. आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है Vijaypath Education Palampur में। आज आरबीआई के बारे में हम जानेंगे कंप्लीट डिटेल। आज हम आरबीआई के बारे में यहाँ पे जानेंगे। जो भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन बनते हैं हर किसी एग्जाम में, तो उनके बारे में आज हम पूरी की पूरी डिटेल को कवर करने वाले हैं कि किस किस टाइप के आरबीआई से रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये आपके ऑल ओवर इंडिया के जो भी आपके वन डे कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं उन सभी को ये कवर करते हैं। साथ में जो भी आपके स्टेट लेवल के एग्जाम रहते हैं, जैसे कि आपका H P S S C exam conduct करवाता है, चाहे वो आपका जे ओ I T का हो, क्लरिकल का हो, सुप्रिंटेंडेंट का हो, एस आई का हो, तो इन सभी एग्ज़ाम को ये कवर कराता है। साथ में जो हमारे टेंथ लेवल के एग्ज़ाम रहते हैं, जैसे कि Army जीडी का एग्ज़ाम है, उसको भी ये कवर करवाता है। तो आरबीआई से रिलेटेड आज हम बात करेंगे उसके गवर्नर के बारे में, उसके लोगों से रिलेटेड जो क्वेश्चन बनते हैं, और नेशनलाइज कब किया गया था, उसके ट्रेनिंग सेंटर से रिलेटेड कुछ चीज़ें हैं इंपॉर्टेंट, प्रिंटिंग प्रेस से रुपीज़ का सिंबल जो हमारा नया डिज़ाइन किया गया, आप सबने देखा होगा कुछ इस टाइप का रुपीज़ का सिंबल है। इससे पहले जो है वो रुपीज़ का सिंबल कुछ इस टाइप से डिज़ाइन था। उसका डीमोनेटाइजेशन जो नोटबंदी हुई थी उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन बनते हैं आज हम उनके बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो, वीडियो को शुरू करने से पहले <clears throat> मैं आपको बता दूं, अगर आप हमारे SSC जीडी का टेस्ट सीरीज परचेज करना चाहते हैं तो W W dot Vijaypath education dot com के ऊपर आप जाएं और 25% का डिस्काउंट ऑफर वहां पे अभी चला है, तो आप उसको जो है वो बाय कर सकते हैं। इसमें आपको 150 से ज़्यादा मॉक टेस्ट सीरीज मिलेंगी, जिनका यूज़ करके आप जो है वो फाइनल में काफ़ी अच्छा स्कोर प्राप्त कर सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। सबसे पहले आरबीआई की बात करते हैं। आरबीआई की फुल फॉर्म होती है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, भारतीय रिजर्व बैंक हम इसको जानते हैं। आज जो हमारा आरबीआई का टॉपिक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का टॉपिक है, ये हम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे। जिस टाइप के हमारे क्वेश्चन बनते हैं सिर्फ उन्हीं से हम इस चीज़ को जो है वो कवर करेंगे। सो, सबसे पहले बोला गया है ये देश का जो है वो केंद्रीय बैंक है, इसको सेंट्रल बैंक के नाम से जानते हैं। आपको एक बात और ध्यान में रखनी है कि ये हमारा सेंट्रल बैंक है, ना कि सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया है। आपने सुना भी होगा जैसे कि बैंक ऑफ बड़ौदा है, बैंक ऑफ इंडिया है, वैसे ही एक सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया भी है, लेकिन वो अनदर बैंक है। आरबीआई जो है उसको केंद्रीय बैंक बोला जाता है भारत का, तो ये हमारा क्या है, सेंट्रल बैंक है। आरबीआई को जो है वो बैंकर्स बैंक के नाम से भी जाना जाता है, ये इसका निक नेम है। आपको क्वेश्चन में आ सकता है कि बैंकर्स बैंक के नाम से किसे जाना जाता है। ऑप्शन आपके हो सकते हैं एसबीआई, आरबीआई, बीओआई, तो इनका जो आंसर आएगा वो आएगा हमारा आरबीआई। उसके बाद बात करते हैं आरबीआई की जो स्थापना जो है वो 1 अप्रैल 1935 में की गई थी और तब उसका हेड ऑफिस जो था वो कहाँ पे था, कोलकाता में था। तो आपको ध्यान में रखना है कि एक अप्रैल, 1 अप्रैल 1935 में जब हमारा आरबीआई बना था तब ये कहाँ पे था, उस टाइम पे ये था कोलकाता में, ये आपको ध्यान में रखना। लेकिन 2 साल के बाद 1937 में इसे कोलकाता से कहाँ ले आया गया, मुंबई में, और वर्तमान में इसका जो हेड ऑफिस है वो कहाँ पे है, मुंबई में है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। उसके बाद बात करते हैं बैंकिंग अधिनियम जो 1934 था, उसके तहत जो है जो आरबीआई स्टार्ट किया गया था तब उस टाइम पे इसके पास शुरुआती राशि कितनी थी, टोटल 5 करोड़ की इसके पास टोटल शुरुआती राशि थी। यह भी आपको ध्यान में रखना है कि जब आरबीआई हमारा बना था तो उसमें कुल कितनी राशि थी, तो 5 करोड़ की इसमें शुरुआती राशि थी। एक बात और आपको ध्यान में रखनी है, आरबीआई में किसी भी पर्सन का खाता जो है वो ओपन नहीं किया जाता है। आरबीआई जो है ये एक हमारा सेंट्रल बैंक है भारत का, जो अन्य सभी बैंकों के ऊपर जो है वो अपना हाथ बनाए रखता है। ये सभी बैंकों को आ, अपनी जो है वो एक आ, लिमिट जो है वो शो करता है, कितना इंटरेस्ट रेट उनको देना है, कितना लोन उनको जो है वो देना है। एक टाइप की गाइडलाइन जो है ये प्रोवाइड करवाता है। ये एक सरकारी विभाग है इंडिया का, और जो भी इंडिया में नोटों का चलन होता है ये भी आरबीआई के द्वारा ही तय किया जाता है। तो आरबीआई जो है वो एक्ट 1934 के तहत जो है इसका गठन किया गया था 1 अप्रैल 1935 को। और किस कमीशन के द्वारा इसका गठन किया गया था तो आपको याद रखना है हिल्टन यंग्स कमीशन, या फिर इसी का ही एक नया नाम था रॉयल कमीशन। इसने 1926 में जो है वो आरबीआई के लिए सिफारिश की थी कि एक बैंक जो है वो होना चाहिए, और 1935 में जो है वो क्या बना दिया गया, आरबीआई जो है वो बना दिया गया। आरबीआई में जो है वो एक गवर्नर होता है और चार जो है वो इसके डिप्टी गवर्नर होते हैं। तो वर्तमान के जो आरबीआई के गवर्नर हैं आपको कमेंट बॉक्स में बताना है जस्ट अभी वीडियो के साथ साथ में कि वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर कौन से हैं और ये कौन से नंबर के गवर्नर हैं, ये भी आपको ध्यान में रखना है। इनसे रिलेटेड जो जानकारी है वो अभी हम नेक्स्ट स्लाइड में बात करेंगे। तो आरबीआई में जो है वो टोटल एक गवर्नर होता है और चार जो हैं वो इसके डिप्टी गवर्नर होते हैं। आरबीआई गवर्नर के द्वारा एक रुपए को छोड़कर सभी कागज की मुद्रा पर हस्ताक्षर किए जाते हैं। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो एक रुपया है उसके नोट को छोड़कर जितने हमारे नोट हैं, चाहे वो आपका दो रुपए का हो या फिर उससे बड़ा पाँच रुपए का, दस रुपए का, बीस रुपए का, फिर आता है पचास रुपए का, <clears throat> उसके बाद आता है हमारे पास सौ रुपए का, उसके बाद आता है हमारे पास दो सौ रुपये का, और दो सौ के बाद है पाँच सौ, और पाँच सौ के बाद जो हमारे पास मुद्रा है वो है हमारे पास दो हज़ार रुपये का नोट। ये वर्तमान की जो हमारी मुद्रा है, इन सभी के ऊपर जो है वो आरबीआई गवर्नर के हस्ताक्षर किए जाते हैं, लेकिन एक रुपये के ऊपर आरबीआई गवर्नर के हस्ताक्षर नहीं किए जाते हैं। तो अगर एक रुपये के ऊपर आरबीआई गवर्नर अपने सिग्नेचर नहीं करता है तो कौन करता है? एक रुपये के ऊपर किए जाते हैं फाइनेंस सेक्रेटरी के हस्ताक्षर। आपको ध्यान में रखना है, यहाँ पे फाइनेंस मिनिस्टर की बात नहीं की गई है, यहाँ पे बात की गई है फाइनेंस सेक्रेटरी की। तो एक रुपए के ऊपर जो है वो फाइनेंस सेक्रेटरी के हस्ताक्षर किए जाते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं आरबीआई गवर्नर से रिलेटेड जितने भी अभी तक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहे हैं उनके बारे में आज हम यहाँ पे बात करेंगे। सबसे पहले बोला गया है आरबीआई के पहले गवर्नर कौन थे, तो सर ओसबोर्न स्मिथ जो थे एक ब्रिटिशर थे, जो कि 1935 से लेके 1937 तक जो थे वो आरबीआई के पहले गवर्नर जो थे वो बने थे। लेकिन उसके बाद कई बार क्वेश्चन को पजल करने के लिए एक नए तरीके से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, पहले आरबीआई गवर्नर कौन थे, जो कि एक क्या थे, भारतीय थे। तो यहाँ पे भारतीय की बात बोली गई है, तो सी डी देशमुख जो थे ये पहले भारतीय थे जो कि आरबीआई के गवर्नर बने थे। 1943 से लेके उन्नीस सौ उनचास तक इन्होंने अपना कार्यकाल यहाँ पे पूरा किया था। और वर्तमान के जो हमारे आरबीआई गवर्नर हैं वो हैं शक्तिकांत दास, जो कि कौन से नंबर के हैं, ट्वेंटी फिफ्थ नंबर के हैं। ये अभी मैंने आपसे यहाँ पे पूछा था। तो वर्तमान के जो आरबीआई गवर्नर हैं ये हमारे शक्तिकांत दास हैं, ट्वेंटी फिफ्थ नंबर के ये हमारे गवर्नर यहाँ पे रहेंगे। उसके बाद बात करते हैं मनमोहन सिंह की। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, भारत के सिर्फ एकमात्र ऐसे प्रधानमंत्री हैं जो भारत के प्रधानमंत्री के साथ-साथ किसी अन्य साल में आरबीआई के गवर्नर भी रह चुके हैं, तो उनका नाम है डॉक्टर मनमोहन सिंह। ये भारत के प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं और साथ में आरबीआई के गवर्नर भी रह चुके हैं उन्नीस सौ बासी से लेके उन्नीस सौ पचासी तक। इनकी जो है वो एक मूवी भी, जो एक फिल्म है डॉक्टर मनमोहन सिंह के ऊपर जो है वो एक बनाई गई है, तो वहाँ अगर आप उस मूवी को देखते हैं तो उससे रिलेटेड भी आपसे आपको जो कई ज़्यादा जानकारी है वो देखने को मिलती है। उसके बाद आरबीआई गवर्नर बात करते हैं जो सबसे शॉर्ट टेन्योर के रहे थे, कम समय के आरबीआई गवर्नर जो थे वो रहे थे। बेसिकली तीन साल का आरबीआई गवर्नर का कार्यकाल रहता है, लेकिन जो सबसे कम समय के लिए रहे थे वो थे बीस दिन के लिए अमिताभ घोष, और सबसे लंबे समय के लिए जो रहे थे वो थे बेंगल रामा राव, जो कि सात साल के लिए रहे थे। उसके बाद एक ऐसे गवर्नर भी हैं जिन्होंने कभी भी नोटों के ऊपर जो है वो साइन नहीं किए, मतलब कि उन आ, <clears throat> हमारे पास दो ऐसे गवर्नर हैं जिन्होंने कभी भी किसी भी नोट के ऊपर जो है वो साइन नहीं किए, या तो वो आ, उस टाइम के लिए उतना टाइम उनको नहीं मिला कि जो नोट थे वो नए प्रिंट होने के लिए आए और उनके जो सिग्नेचर है वहाँ पे वो पॉसिबल हो सके, या फिर उस टाइम में उतनी कागजी मुद्रा नहीं थी कि उनके सिग्नेचर जो है वहाँ पे वो पॉसिबल हो सकें। तो जो एक हमारे थे फिफ्थ नंबर के आरबीआई गवर्नर केजी एम्बेगौड़कर, जो कि 45 दिनों के लिए गवर्नर रहे थे, फिफ्थ नंबर के गवर्नर थे, और साथ में जो आरबीआई के पहले गवर्नर थे ओसबोर्न स्मिथ, इन दोनों गवर्नर ने कभी भी किसी नोट के ऊपर जो है वो सिग्नेचर नहीं किए थे। नेक्स्ट बात करते हैं आरबीआई के लोगो की। आरबीआई का जो लोगो है वो इस टाइप का आपका लोगो है, ये आप देख सकते हैं, इस टाइप का ये आरबीआई का लोगो है। इसमें भारतीय रिजर्व बैंक लिखा गया है हिंदी और इंग्लिश में। यहाँ पे एक वृक्ष का जो है वो एक चित्र दिया गया है, साथ में एक शेर का चित्र जो है यहाँ पे दिया गया है, सॉरी एक जानवर एनिमल का एक चित्र है। तो ये जो वृक्ष है ये कौन सा वृक्ष है? ये ताड़ का वृक्ष है, और ये जो जानवर है ये रॉयल बंगाल टाइगर है। ये आपको ध्यान में रखना है, कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है। और आरबीआई का जो लोगो है वो ईस्ट इंडिया कंपनी से चुराया हुआ लोगो है। तो ईस्ट इंडिया कंपनी की एक स्टैंप थी, वहां पे इस टाइप का ये लोगो था, वहीं से उसकी हूबहू नकल जो है वो यहाँ पे उतारी गई है। उसके बाद आरबीआई के नेशनलाइज की बात करते हैं। एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को इंदिरा गांधी जी के द्वारा जो है वो सॉरी यहाँ पे एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को जो है वो आरबीआई का आरबीआई को नेशनलाइज किया गया था और अन्य बैंकों का जो राष्ट्रीयकरण था वो किया गया था इंदिरा गांधी जी के द्वारा। ये आपको ध्यान में रखना है। इंदिरा गांधी जी ने अन्य बैंकों को जो है वो नेशनलाइज की स्कीम जो है वो बनाई थी और अन्य बैंकों को नेशनलाइज उन्होंने किया था। अगर इसके फाइनेंशियल ईयर की बात करें, जैसे कि हमारा जो अगर हम खुद के फाइनेंशियल ईयर की बात करें, हमारा स्टूडेंट्स का जो फाइनेंशियल ईयर होता है उसका मतलब है कि जब उनके एग्ज़ाम ख़त्म होते हैं और नया सेशन बैठता है तो उनका वो एग्ज़ाम जो है, सॉरी जो नया सेशन उनका है वो चलता है अप्रैल से, और अप्रैल से कब तक चलता है? मार्च तक चलता है। मार्च थर्टी वन मार्च को, इकतीस मार्च को उनका रिजल्ट निकलता है, जो बोर्ड की क्लासें नहीं हैं, और इकतीस मार्च को रिजल्ट निकलने के बाद अप्रैल में जो है उनकी वो नई एडमिशन स्टार्ट हो जाती है। तो ये एक टाइप का स्टूडेंट्स का फाइन फाइनेंशियल ईयर हम मान के चल सकते हैं। लेकिन आरबीआई का जो पहले फाइनेंशियल ईयर था 2021 तक, वो था 1 जुलाई से 30 जून तक। लेकिन उसके बाद आरबीआई ने अपना फाइनेंशियल ईयर चेंज किया था, जो कि हो गया था 1 अप्रैल से 31 मार्च तक। आपने सुना होगा कि जो भी हमारे सरकारी डिपार्टमेंट है उनको मार्च के महीने में ज़्यादा काम रहता है, क्योंकि जो भी उनको वर्कलोड है, जो भी उनके पेंडिंग काम है, उनको मार्च एंड में जो है वो ख़त्म करने होते हैं। आरबीआई के गवर्नर का जो कार्यकाल रहता है वो मेनली तीन साल का रहता है, लेकिन बाद में इस कार्यकाल को राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के द्वारा जो है वो आगे बढ़ाया जाता है।
आरबीआई गवर्नर की नियुक्ति जो है वो किसके द्वारा की जाती है? तो प्रधानमंत्री के द्वारा आरबीआई गवर्नर की नियुक्ति की जाती है, लेकिन वो किसकी सलाह पर? वित्त मंत्री की सलाह पर। यह आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पे जो हमारे भारत के फाइनेंस मिनिस्टर हैं उनकी सलाह पर जो है प्रधानमंत्री जो है वो आरबीआई गवर्नर की नियुक्ति कर सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं आरबीआई गवर्नर जो है उनकी सैलरी होती है ढाई लाख रुपीस। और भारत में जो भी नोट छापने का कार्य है वो आरबीआई के द्वारा किया जाता है, लेकिन एक रुपये और जो हमारे कॉइन्स रहते हैं उनको बनाने, उनको चलाने, उनसे रिलेटेड जो भी काम है वो आरबीआई के द्वारा नहीं किया जाता, वो किया जाता है फाइनेंस डिपार्टमेंट के द्वारा, वित्त मंत्रालय के द्वारा जो है वो एक रुपये और सभी सिक्कों को बनाने का कार्य जो है वो वित्त मंत्रालय के द्वारा किया जाता है। आरबीआई ने जो है वो पाँच हज़ार और दस हज़ार के नोट भी काफ़ी टाइम पहले जो थे वो छापे थे, 1938 में, उन्नीस सौ चौरानवे में और 1978 में पाँच हज़ार और दस हज़ार रुपये के नोट जो है वो एक बार इन्होंने छापे थे। आरबीआई के मुख्य जो ट्रेनिंग सेंटर है वो चार हैं, जो कि हैं आपके मुंबई, चेन्नई, नई दिल्ली और कोलकाता में। ये चार इसके ट्रेनिंग सेंटर हैं। जब भी कोई नई रिक्वायरमेंट आरबीआई में निकाली जाती है तो इन्हीं चार सेंटरों में उनकी ट्रेनिंग की जाती है। अगर हम नई रुपीज़ के सिंबल की बात करें, ये आप रुपीज़ का सिंबल देख सकते हैं, ये डिज़ाइन किया गया था उदय कुमार जी के द्वारा, जो कि आईआईटी बॉम्बे से अपनी पढ़ाई कर रहे थे और 2010 में जो है वो इन्होंने इस रुपीज़ के सिंबल को डिज़ाइन किया था। नेक्स्ट बात करते हैं जो हमारी प्रिंटिंग प्रेस है जहाँ पे नोट छापे जाते हैं, ये है हमारी नासिक, देवास, मैसूर और सलबोनी ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछ लिया जाता है कि टोटल कितनी प्रिंटिंग प्रेस है जहाँ पे जो है वो नोट छापे जाते हैं। तो सबसे जो फेमस वाली है वो है आपकी नासिक की। नोट बनाने के लिए जो एक कागज उपयोग किया जाता है वो उपयोग में लिया जाता है पेपर मिल होशंगाबाद, जो कि आपका मध्य प्रदेश में पड़ता है, वहां से स्पेशली वो नोट बनाने का कागज जो है वो लाया जाता है। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि कागज के ऊपर जो लिखा जाता है और उसके ऊपर जो लिखने के लिए इंक यूज़ की जाती है वो किस किस केमिकल मिक्सचर का कंपोजिशन होती है, ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। भारत में पहली बार बैंकों का राष्ट्रीयकरण जो है वो इंदिरा गांधी जी के द्वारा किया गया था, जो अभी हम मैंने आपको बताया। और 14 बैंक का 14 बैंक का जो है वो राष्ट्रीयकरण किया गया था 1969 में इंदिरा गांधी जी के द्वारा। उसके बाद बात करते हैं साल उन्नीस सौ छियानवे में महात्मा गांधी जी के फोटो वाले नोट जो हैं वो पहली बार जारी किए गए थे। और आपने देखा होगा गांधी जी की जो तस्वीर हर नोट के ऊपर रहती है वो उन्नीस सौ सैंतालीस में वाइसरॉय भवन में ली गई थी, जो कि अब क्या है, संसद भवन है। वाइसरॉय भवन जो है उसका नया नाम क्या है, संसद भवन है। और डीमोनेटाइजेशन जो है अभी तक वो तीन बार हुई है हमारे भारत में, 1946 में, 1978 में, और जो सबसे बड़ी डीमोनेटाइजेशन हुई थी 2016 में, 8 नवंबर रात 8 बजे 2016 को जो है ये डीमोनेटाइजेशन की गई थी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। सो आज हमने आरबीआई से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे बन सकते थे वो हमने यहाँ पे कवर किए। नेक्स्ट पार्ट जो है वो जल्दी ही मैं आपके सामने यहाँ पे लेके आऊँगा, जिसमें हम बात करेंगे नोटों से रिलेटेड क्वेश्चन आपके जो बनते हैं कि नोटों के ऊपर कितनी भाषाएं लिखी गई हैं, उसका रुपीज़ का सिंबल जो है वो कब, कैसे और किसने डिज़ाइन किया था, उसके बाद अब किस नोट के पीछे किसका चित्र जो है वो दिया गया है, तो वो एक पार्ट हमारा यहाँ पे पेंडिंग बचता है। जल्दी ही मैं उसको आपके सामने यहाँ पे लाने की कोशिश करूँगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे जल्दी ही एक और नई क्लास के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत।